हाई गाईज इस अनुवर्मा वेलकम बैक तो माई चैनल क्रेकबोड 1819 सो आज हम बात करेंगे कि 5 डेज में आप पासिंग मार्क्स कैसे स्कोर कर सकते हैं पासिंग मार्क्स मतलब जस्ट 40 और अबाव 40 केवल कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो इजी भी हैं और आप उनको अभी भी अगर आप चाहें तो आप उनको प्रिपेर कर सकते हैं कौन कौन से हैं वो टॉपिक तो खासकर ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जिनोंने अभी तक भी पास होने के लिए मैट्स की कोई प्रिपरेशन नहीं की है ठीक है तो ध्यान दें जिनोंने पढ़ रखा है उनके लिए तो मच बैटर वो तो किवल इन दिनों रिवाइस कर रहे होंगे लेकिन जिनोंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है ये मान के हम चल रहे हैं कि उनको कौन से टॉपिक इन दिनों में करने चाहिए कि वो अपने पासिंग मार्क स्कोर कर सकते हैं अपने बोड एक्जैम्स में सबसे पहला इज़ीस टॉपिक है मैट्रिक्स और डिटर्मिनेट अब मैट्रिक्स और डिटर्मिनेट थर्ड और फोर्ड़ चäप्टर जादा तर हर बच्चे उसको अराम से कर लेते हैं कौन-कौन से टॉपिक उसमें करने हैं आपने मैट्रिक्स में आप करेंगे जो equations, second exercise में जो equations based question है जैसे a square plus 5a plus 6i equals to 0 and find a inverse उस ताइब के question प्लस जो a, i, j element आपको given है और उसकी help से आपने construct करना है matrix को या two matrices equal given है वहाँ से unknowns की value find करनी है उस type के questions last में induction based भी miscellaneous में कुछ 2-3 starting के questions है या two or three matrices आपको product में given है और equal to में कोई एक अलग matrix given है उसको compare करके variables आपको find करने हैं ठीक है determinate में जो second exercise है property based उसको आप जरूर कर लीजेगा क्योंकि एक question compulsory उसी exercise से आना है last की जो exercise है जिसमे linear equations को हम solve करते हैं एक वो exercise आपने जरूर करनी है और matrix में elementary transformation based exercise है 3.4 उसमें जो 3 by 3 के questions है उनको आपने जरूर करना है और एक exercise है simple सा question आता है skew symmetric और symmetric पर based I think 3.3 exercise है वो जिसमें एक matrix आपको given होता है और उसको आपको break करना है sum of symmetric और skew symmetric में simple question है केवल आपने उसका transpose निकाल के एक बार plus करके half करना है और एक बार minus करके सब topic important topic आपको already videos में मिल जाएंगे अगर आप अभी भी इच्छा रखते हैं कि हाँ हम इस board में clear कर लें pass कर लें अपने आपको तो आपने ये topics अच्छे से prepare कर देने हैं इसके बाद आपके पास कोई chance नहीं है ठिक next आपता है आपका differentiation differentiation में वैसे तो six और seven exercise हैं लेकिन आपको सारी नहीं करनी हैं एक तो log वाली exercise है third या fourth exercise उसके जो questions हैं जिसमें two terms आपको given हैं दोनो log से solve होंगे u और v लेके जिसको हम solve करते हैं एक आपको second derivative की जो equations based questions होते हैं उस type के questions और एक अगर continuity के questions लेकिन अपनी NCRT में continuity के questions बहुत जादा नहीं है इस पर अलग से एक video uploaded है आप देख लीजेगा चैनल में playlist में search कर लीजेगा continuity के previous year के जतने questions आप कर पाएं तो ये तीन topic पर based आप questions कर लें कम से कम दो questions आपको अराम से मिल जाएंगे area bounded by curve कोई integral आपको बहुत ज़्यादा इसमें ज़रुत नहीं है केवल एक formula आपको use करना होता है under root a square minus x square जहाँ भी circle के questions हैं या जहाँ भी ellipse के question हैं और simple x linear parabola को तो आप integrate करी सकते हैं based questions हैं और एक triple product based supplementary के last में book के last में एक exercise given है जिसमें four points को coplanar prove करना है या three vectors को coplanar show करना है उसको ज़रूर कर लीजिगा एक question आपको महाँ से भी मिल सकता है straight line पूरा 3D complete नहीं करना है क्योंकि plane के बहुत सारे questions हैं बहुत vast हैं केवल आप SD जो line की exercise है second exercise और first exercise DRs और DCs based इन दोनों exercise को कर लें आप कम से कम four या six marks के question आपको यहां से मिल जाएंगे SD का direct formula है line के केवल दो formula है और cos theta का एक angle का direct formula है ठीक है उसके बाद linear programming बहुत easy chapter है कोई formula आपको याद नहीं करना है कोई कुछ नहीं करना है केवल आपको इन equations form करनी आनी चाहिए और graph में plot करना आना चाहिए उसके बाद पूरी probability आप नहीं करें तब भी third exercise जो 22 theorem पर based है सारे questions एक जैसे हैं तो इस exercise को जरूर कर लीजेगा इसमें से एक question 6 या 4 marks में आपको 100% मिल जाएगा अगर आप केवल इतने से topic भी कर लेते हैं hardly 4 या 5 days में आप इनको complete prepare कर सकते हैं तो आपके 40 above marks की guarantee हम लेते हैं कोई भी paper आप उठा के देख लीजिए last year का before last year का इन topics पर based आपको question 100% मिलेगा ठीक है तो अब भी अगर आपको लगता है कि आपको इन topics पर तो आपकी guarantee हम लेते हैं पास होने की फिर भी कोई problem लगे किसी भी topic में तो आप comment box में जाके comment कर सकते हैं तो आज के video में केवल इनके लिए और धेर सारी best wishes आपको आपके board exams के लिए so till then bye bye thank you